Leaning Tower of Pizza का नाम लेते ही, हमारे दिमाग में एक सफैद रंग के टावर की तस्वीर आती है, जो एक तरफ को जुका हुआ है. ये टावर विशव भर में सिर्फ अपने टेड़े पन के कार नहीं मशूर है, क्योंकि एक टेड़ा टावर होने के इलावा इसमें दूसरी कोई खास खुब भी नहीं है, और दुनिया में ऐसे और भी कई टावर होंगे, लेकिन वो इतने मशूर नहीं हो पाई, क्योंकि वो टावर ओफ पीसा टेड़ा है, लेकिन इसके बनने और टेड़े होने की कहानी इससे भी ज्यादा टेड़ी है, तो आज की वीडियो में हम उसी पर बात करेंगे, सो हेलो फ्रेंड्स फोटो लवर्ज में आपका स्वागत है, पीसा का ये जुकता मिनार इटली के पीसा शहर में बढ़ता है, और इसे 1173 में बनाना शुरू किया गया था, पीसा शहर उस समय एक सवतंतर राज्य हुआ करता था, और इस राज्य की शक्ती और अमीरी को दिखाने के लिए इस मिनार की नीव रखी गई थी, और यहीं से गल्तियों की शुरुआत हो गई, क्योंकि इस ज पीटर की नीव पर ही इस टावर को बनाना शुरू कर दिया गया, इसी कारण जब टावर की सिर्फ तीन मंजले ही बनी थी, तो टावर एक तरफ को जुकना शुरू हो गया, उसी समय पीसा के अपने पडोसी राजियों से जंग शुरू हो गई, इस कारण इस टावर को बना जाने की काम रुकने के लगभग एक सदी बाद इसे तो बारा बनाने का काम शुरू हुआ। लेकिन तब बड़ी दिक्कत ये थी कि जो टावर पहले से ही जुका हुआ है उस पर उसारी कैसे होगी। इसी लिए कारीगरों ने एक तरकीब निकाली कि अगर पहले से बनी मंजिलें इस तरफ को जुकी हुई है तो हम बाकी की मंजिलें सीधी बना देते हैं जिसके चलते टावर सीधा हो जाएगा। लेकिन ये तरकीब भी काम नहीं आई क्योंकि बनते बनते ही टावर और जदा जुकने लगा। दूसरी तरफ पीसागी एक जंग में हार हुई और 1284 में टावर का काम एक बार फिर से रुख गया। तब तक इस टावर की 6 मंजिलें बन चुकी थी। इसके बाद 7 मंजिल 1319 में और 8 मंजिल 1372 में बनाई गई। मतलब इस टेड़े टावर को बनाने के लिए दो सदियों का समय लग गया। इस टावर की उसारी चाहे पूरी हो चुकी थी लेकिन इसके जुकने का सिलसला लगातार जारी रहा जो सभी को परेशान कर रहा था। इसलिए समय समय पर इसे जुकने से रोकने के लिए कोशिशें होती रही, लेकिन कोई भी तरकीब इसे जुकने से रोक नहीं पाई 1990 के आसपास, इंजीनियरों ने अंदाजा लगाया कि जिस दिन ये टावर 5.44 डिगरी जुक गया, उस दिन ये टावर गिर जाएगा लेकिन अंदाजा लगाने के समय ये टावर 5.50 डिगरी जुका हुआ था, और इंजीनियरों ये सोच रहे थे कि ये टावर अब तक गिरा क्यों नहीं दूसरी तरफ, 1989 में इटली का एक ऐसा ही और टेडा टावर अचानक गिर चुका था, जिस कार्ण टावर ओफ पीसा को लोगों के लिए बंद करके इसे सीधा करने की कोशिशें शुरू कर दी गई 1990 से लेकर 2001 तक 11 साल ये टावर बंद रहा और इसे सीधा करने की कोशिशें जारी रही इसी बीच इसकी उंची तरफ से धीरे धीरे करके मिट्टी निकाली गई जिसके चलते टावर का जुकाव 5.5 डिगरी से घटा कर 3.97 डिगरी हो गया इंजीनियर्स अगर चाहते तो इसे और सीधा या फिर पूरी तरह सीधा कर सकते थे लेकिन वहाँ के सरकार ऐसा नहीं चाहती थी क्यूंकि अगर लीनिंग टावर ओफ पीशा सीधा हो गया तो इसे देखने को न आएगा और टूरिजम से आने वाला पैसा रुक जाएगा ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर लिखें आज के लिए बस इतना ही अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक और शेर करें और ऐसी और वीडियो को देखने के लिए फोटो लवर्स को सब्सक्राइब करना मत भूलें